ओडिशा के बालासोर में हुई रेलवे दुर्घटना के बाद से एक बार पूरे देश में रेलवे के प्रति लोगों में आक्रोश है और लोग घायल और मृत परिवार के प्रति संवेदना जता रहे हैं। तो दूसरी तरफ Bihar में रेलवे को लेकर और रेल यात्रियों को लेकर बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। जी हां, Bihar से ये खुशखबरी है, खास करके राजधानी पटना से, और वो भी झारखंड को जोड़ने वाली। ये खुशखबरी आपको हम बताने जा रहे हैं vande bharat train का। दरअसल रांची पटना vande bharat express train का परिचालन जल्द ही शुरू होने वाला है। इस बात की पुष्टि इससे हो रही है कि vande bharat train की आठ बोगियों की एक कार जो कि चेन्नई से पटना के लिए रवाना हो चुका है और वो पटना पहुंचने वाला है, किसी भी वक्त पटना पहुंच सकता है। बताया जा रहा है कि पटना में जांच के बाद vande bharat के परिचालन का शुभारंभ यानी कि चालू कर दिया जाएगा। हालांकि इसकी निर्धारित तिथि अब तक घोषित नहीं की गई है, लेकिन पूर्व रेलवे के सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के मुताबिक पटना रांची रूट के लिए आठ बोगियों वाले अलॉटमेंट की पुष्टि उन्होंने कर दी है। उन्होंने बताया है कि पटना रांची vande bharat train चलाने की तारीख की घोषणा होने पर इसकी आधिकारिक रूप से सूचना दी जाएगी। हालांकि संभावना व्यक्त की जा रही है कि इसका परिचालन जून के दूसरे या फिर तीसरे सप्ताह से शुरू हो सकता है। वहीं रैक की अगर बात करें तो राजेंद्र नगर कोचिंग कॉम्प्लेक्स में पटना रांची vande bharat train का सेकेंडरी मेंटेनेंस होना है। इसका प्राथमिक मेंटेनेंस यानी जांच की प्रक्रिया रांची में होना है और राजेंद्र नगर कोचिंग कॉम्प्लेक्स को इसके मेंटेनेंस के लिए पूरी तरह तैयार रखा गया है। राजेंद्र नगर में इसके नए कोच के आने के बाद टेक्निकल परीक्षण भी होना है, फिर इसका पटना से रांची के बीच ट्रायल रन किया जाएगा। बताया जा रहा है कि ट्रायल रन के दौरान सभी तकनीकी पक्ष के साथ साथ सुरक्षा के बारीक पहलुओं को भी जांच किया जाएगा। vande bharat express train से पटना से रांची के बीच की दूरी महज छह घंटे में तय करने की बात की जा रही है, जिससे लोगों को समय का काफी बचत होगा। बता दें कि लोगों को इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलने का इंतजार काफी बेसब्री से है और लोग काफी दिनों से इंतजार भी कर रहे थे। कई बार आप पेपर और टीवी में ये खबर भी सुने और पढ़े होंगे कि vande bharat का सौगात Bihar को जल्द ही मिलने वाला है। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई मेगा सिटी को इसकी सौगात पहले ही दे चुके हैं। तो Bihar में vande bharat train की शुरुआत होने वाली है। Bihar में रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी कितना है ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। इसी तरह की दूसरी खबर को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।